हाय फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी लोग अच्छे और स्वस्थ होंगे। तो हम आप लोगों के साथ जो शेयर करेंगे बहुत ही चटपटी मज़ेदार रेसिपी हो, जिसको देखकर मुंह में पानी आ जाता है। बहुत ही खाने में लाजवाब लगती है macaroni pasta, जो कि बहुत ही कम समय बन, में बन जाता है, बहुत झटपट से तैयार हो जाता है। इसको बनाना बहुत ही ईजी है। उससे पहले अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा, जिससे कि हमारी वीडियो की जानकारी आप लोगों तक पहुंचती रहे। इस, इसको हमने बहुत ही नए और अनोखे अंदाज से बनाया है, जिसको खाकर आप लोगों का मन तो भर ही जाएगा, उसके साथ साथ ये हेल्दी भी बहुत ज़्यादा है, क्योंकि इसमें हमने पनीर का यूज किया है। बहुत ही खाने में टेस्टी मज़ेदार लगने वाला। एक बार हमारी तरह से अपने घर पर इसको बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। यहाँ पर हमने macaroni pasta लिया है 200 ग्राम, और इसको हम अच्छे से 2-3 बार वॉश कर लेंगे। उसके बाद इसको हम उबालने के लिए रखेंगे। इसको हमने अच्छे से धो लिया है। धोने के बाद अब इसको हम एक कढ़ाई में रखेंगे। कढ़ाई या भगोना आपके पास जो भी है उसको ले सकते हैं। इसमें हमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालना है, जिससे कि एक कलरफुल pasta बनकर तैयार हो जाएगा। यहाँ पर एक तेज़पत्ता का पत्ता डालना है, जिससे कि इसमें बहुत ही ज़्यादा अच्छी खुशबू आएगी। थोड़ा सा नमक लेना है। नमक हमने यहाँ पर एक चम्मच लिया है। थोड़ा सा आप जैसा भी नमक खाते हैं वैसा डाल सकते हैं। इसको हम पाँच से छः मिनट के लिए उबाल कर रखेंगे। यह हमारी मैक्रोनी उबलने लगी है। अब यहाँ पर हमने सब्जियाँ ली हैं। सब्जियाँ यहाँ पर एक बड़ा शिमला लिया है, एक बड़ा टमाटर लिया है, एक, एक से दो हरी मिर्च ली है, एक बड़ा प्याज लिया है, थोड़ा सा हरा धनिया लिया है और बाकी की हमने पनीर ली है। पनीर हमारे पर, हमारे घर पर जो हमने तैयार की वही ली है। अब हमारी यह सब्जियाँ हैं। अब देखते हैं हमारी मैक्रोनी कैसी बनी है। हमारी मैक्रोनी पाँच मिनट के बाद बहुत ही बढ़िया उबलकर रेडी हो चुकी है। इसको हमें देख लेना, जितना हमने पानी अपने मैक्रोनी के हिसाब से लिया था, पानी बिल्कुल सूख चुका है। थोड़ा बड़ा पानी होगा थोड़ा सा, तो उसको हम एक छलनी या होल वाली थाली पे निकाल देंगे। यहाँ पर हमने होल वाली थाली ली है, उस पर इसको निकाल दिया है। निकलने के बाद क्या होगा, जितना इसमें एक्स्ट्रा पानी होगा वो बिल्कुल निचुड़ जाएगा और बहुत ही हमारा अच्छा pasta तैयार हो जाएगा। बहुत ही प्यारा कलर आया है। आप लोग अगर कलरफुल खाना चाहते हैं pasta तो इसमें थोड़ी सी हल्दी ज़रूर डालें, जिससे कि इसका कलर बिल्कुल चेंज हो जाएगा। और तेज़पत्ता पत्ते से इतनी अच्छी खुशबू इसमें आने लगी है कि हमारा मन तो एक कहता है ऐसे ही खा लें। अब देख सकते हैं आप, पानी इतना एक्स्ट्रा पानी इतना निकला है इसमें। अब इसको हम एक साइड में रख देंगे। अब यहाँ पर हमने कढ़ाई ली है। कढ़ाई में हमने सरसों का तेल लिया है। आप चाहें जिसका भी तेल पसंद करते हैं उसका तेल ले सकते हैं। यहाँ पर हमने एक चम्मच जीरा लिया है। जीरा अच्छे से चटकने लगा है। अब हमको प्याज इसी में ऐड कर देना है। प्याज अच्छे से चलाते हुए हमें ब्राउन कर लेना है, जिससे कि इस, इसका टेस्ट कुछ ज़्यादा ही अच्छा है।
सारे मसाले हमें ब्राउन कर लेने हैं। अब प्याज हमारा हल्का ब्राउन हो चुका है, इसी में हमें शिमला मिर्च डाल देनी है। ऐसे ही उलट पुलट कर चलाते हुए इसको भी हमें हल्का ब्राउन करना है, बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, जिससे कि सब्ज़ियाँ जल जाती हैं तो खाने में टेस्ट ज़्यादा नहीं आता है। कोई भी सब्ज़ी खाएँ तो उसका टेस्ट जल जाता है तो उतना नहीं आता है। यहाँ पर हमने पनीर ली थी, पनीर हमारे हंडी वाले दूध से है, इसीलिए हल इसका कलर हल्का गोल्डन हो चुका है। अगर कच्चे दूध से बनाते तो इसका बिल्कुल वाइट कलर होता। अब यहाँ पर पनीर डालकर हमें अच्छे से मिक्स करके इसको इधर उधर से पलट के चला लेना है। इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है दोस्तों। अपने घर पर इसको पनीर डालकर एक बार pasta ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिएगा। खाने में टेस्टी तो लगेगा, उससे के साथ हेल्दी भी हो जाएगी, क्योंकि बच्चा हेल्दी चीज़ें कम खाते हैं। इसमें टमाटर भी इसी समय हमें ऐड कर देना, टमाटर भी अच्छे से ब्राउन होने तक भून लेना है। इसी में हरी मिर्च हमें ऐड कर देनी है। इसको अच्छे से धीमी धीमी आंच पर पकाना है, बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पर नहीं पकाना है। इसी में हम बहुत थोड़ी सी हल्दी लेना है, क्योंकि हल्दी हम पहले से भी डाल चुके थे, इसीलिए हमें खाली सब्जियों में कलर आए उतना ही डालना। एक चम्मच हमने लाल मिर्च पाउडर लिया है, एक चम्मच से कुछ ज़्यादा धनिया पाउडर लिया है, क्योंकि धनिया पाउडर ज़्यादा ही खुशबू लाता है सब्जियों में। मिर्ची अपने हिसाब से रख सकते हैं, कम ज़्यादा जैसी भी खाना पसंद करते हैं। इसको अच्छे से चलाते हुए भून लेना है। अब नमक हमने यहाँ छोटा वाला एक चम्मच लिया है, इसको भी इसी में पका लेना, जिससे कि नमक इसमें पक जाएगा तो सब्जियाँ अच्छे से पक जाएँगी। नमक पड़ने से क्या होता है, सब्ज़ी बहुत जल्दी से पक जाती हैं। अब इसको मसाले हमारे अच्छे से पक चुके हैं, इसी में हमें मैक्रोनी डाल देनी है। ऐसे ही मैक्रोनी को हमें डाल देना है। बहुत ही खाने में टेस्टी लगेगी। आप लोग एक बार इसको अपने घर पर हमारी तरह से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। खाने के साथ साथ हेल्दी भी है। ऐसे ही हमें उलट पुलट के अच्छे से चलाते हुए ही इसको पकाना है। धीमी आंच पर पकाना, बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पर नहीं पकाना है। इसमें हमें मैगी मसाला यानी गरम मसाला, जो भी पसंद मसाला पसंद हो वो मसाला इसमें ऐड कर सकते हैं। मैक्रोनी हमारे बनकर बिल्कुल रेडी हो चुकी है। ऐसे ही हमें चलाते हुए इसके मसाले भी ऐड कर देने। अब इसमें बहुत ही ज़्यादा अच्छी खुशबू आने लगी है। इसमें एक चीज़ की कमी रह गई है, वो है हरे धनिए की। अगर हरे धनिया नहीं डालेंगे तो क्या होगा, इसमें बहुत ज़्यादा कमी रह जाएगी, क्योंकि जब जिस सब्जी सब्जी में हरा धनिया नहीं पड़ता है वो बिल्कुल अधूरी लगती है। इसमें हरी धनिया डालकर अब आप लोगों के साथ हम इसको शेयर करेंगे। देख सकते हैं हमारी मैक्रोनी बनकर रेडी हो चुकी है। बहुत ही प्यारा कलर और बहुत ही बिल्कुल ठेले जैसी हमारी macaroni pasta बनकर रेडी हो चुका हो चुका है। आइए हमारे साथ इसको चक्कर बताइएगा कि हमारा ये pasta आप लोगों को कैसा लगा है। कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा कि हमारी ये रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। हमारा पूरा वीडियो वॉच करने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।